हलो इस्टूडेंट्स इस वीडियो में एक इंट्रेस्टिंग फंक्सनालेटी को डेवलप करने वाले हैं आप चरह ध्यान से देखो आप कंप्लीट स्ट्रक्चर राइट करके ही कोडिंग करोगे यहां पे html का स्ट्रक्चर अधूरा लिखा गया है यहां आपको वैप इंस्टिट्यूट दिख रहा है किसकी वज़ाशे h1 टैक की वज़ाशे अगर मैं यहां पे content एडिटेबल एट्रोब्यूट का यूज करके इसका वैल्यू ट्रू डिफाइन कर दू तो जरा अप्थ्यान से द लोड किया जैसे ही यहां क्लिक करूंगा आप जरा देखो यह एडिट हो जाएका अब आप यहां पे कुछ भी राइट कर सकते हो कुछ इस परकार से अगर यही चीज आप बॉटी में लगाओगे तो बॉटी में लिखा गया हर एक content एडिटेबल हो जाएका लेकिन अगर स अगर मैं पे क्लिक करूंगा तो कुछ भी नहीं होगा लेकिन हच वन पे क्लिक करूंगा तो एडिट हो जाएगा अब सपोज कीजिए कि अगर मैं हच वन में ना यूज करके बॉटी में यूज कर दू इस प्रकार से तो इसका मतलब क्या हुआ बॉटी में लिखा गया हर एक कॉंटेंट एडिटेबल हो जाएगा मैं इसके टेस्टिंग करता हूँ आप चरह ध्यान से देखो अब मैं पैराग्राफ पे क्लिक करूंगा फिर भी एडिट होगा अगर मैं एच वन पे क्लिक करूंगा तो ये भी एडिट हो जाएगा अब इस चीज के पैटरन पे मै कॉमन एप्लिकेशन फंक्सनालिटी आपको टेवलप करके दिखाता हूँ आप चरह उसे समझो यहाँ पे एक बटन बना हुआ है और एक टेक्स्ट रिटेन है आई एम वैब मुझे एप्लिकेशन फंक्सनालिटी सिर्फ पी एलेमेंट में जनरेट करनी है इसलिए मैं सिर् अब एक फंक्सन क्रियेट करूंगा यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट में फंक्सन का नाम डिफाइन कर देता हूँ डेमो यह फंक्सन तब कॉल होगा जब इस बटन पे क्लिक होगा इस बटन पे क्लिक करने के बाद फंक्सन कॉल होने की फंक्सनालिटी आप कैसे डिफाइन क कर दोगे क्या मतलब है इसका जैसे ही आप इस बटन पर क्लिक करोगे इस डेमो फंक्शन के अंदर डिफाइन किया गया साड़ा कॉन्टेंट एक्जिक्यूट करेगा आप चरध्यान से देखो मैं इसके अंदर एक मेथड राइट कर रहा हूँ क्या नाम है मेथड का इस मेथड का उप्योग तब करते हैं जब आप विंडो के किसी एप्लिकेशन को एक्सेस करना चाहते हो आपको शायद पता नहीं होका आपके विंडो में कई परकार की एप्लिकेशन्स अलग-लग काम के लिए मौजूद होती है जैसे जब आप कॉपी करते हो अपने विंडो ओपरेटिंग सिस्टम में तो आटोमेटिकली आपके विंडो ओपरेटिंग सिस्टम का कॉपी.exe फाइल एकसेस होता है इसी की वजह से आप किसी चीज को सेलेक्ट करके उस पे राइट क्लिक करके कॉपी कर पाते हो जब आप कट करते हो तो कट.exe एकसेस होता है जब से select all dot exe application access होता है अगर मैं इन में से किसी भी application को access कर लूँ तो मैं copy की functionality बना पाऊंगा, cut की functionality बना पाऊंगा, paste की functionality बना पाऊंगा तो जब भी आपको Windows से किसी exe based application को access करनी हो तो आप method यूज करोगे exe command मैं यहाँ पर define करता हूँ select all इसका मतलब क्या हुआ जैसे ही आप button पे click करोगे select all dot exe application आपके Windows operating system से access होंगी और जिसमें आपका content editable लगा हुआ है वो पूरा select हो जाएगा तो अगर मैं अभी button पे click करूंगा तो आप observe करना I am web automatic select हो जाएगा मैं इसे run करता हूँ आप जरा ध्यान से देखो मैं इस पे click कर रहा हूँ आप देखो select हो गया अब यही चीज आप पहले कैसे करते थे इस प्रकार से लेकिन अब क्या हो रहा है जैसे ही आप button पे click करोगे automatic select हो जाएगा अब मैं चाहता हूँ कि जैसे ही मैं इस पे click करूँ तो select होने के बाद यह text bold हो जाए तो उसके लिए मुझे bold.exe को access करना होगा मैं यहाँ पे exe command method दुबारा चलाऊंगा और write करूंगा bold तो अब क्या होगा जैसे ही आप click करोगे automatic पहले text select होगा फिर bold हो जाएगा अब इसके testing करते हैं आप चरह ध्यान से देखो आप देखलो अभी text पतला है जैसे ही मैं click करूंगा automatic यह काफी मोटा हो जाएगा तो इस functionality को mix करके अगर आप चाहो तो notepad जैसी application easily बना शकते हो अगर आप complete software development का pattern सीखना चाहते हो तो पोर्च को जोईन कर सकते हो डेस्क्रिप्शन में सारी information आपको मिल चाहेंगी या आप हमारी website पे विजिट करके सारी information को प्राप्त कर सकते हो वैप institute की वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद